हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आज हम लोग बात करने वाले हैं JANE AUSTEN के PRIDE AND PRIJUDICE के, और उस PRIDE AND PRIJUDICE के बारे में जानने के लिए हम सबसे पहले पढ़ेंगे JANE AUSTEN के बारे में, ठीक है। और आज हम 10 इंपॉर्टेंट FACTS देखेंगे अबाउट PRIDE AND PRIJUDICE, ठीक है, जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखे होंगे या शायद ही देखे होंगे कुछ लोगों ने, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट FACTS के बारे में भी आज चर्चा होगी। और इससे पहले मैंने पूरी PRIDE AND PRIJUDICE की स्टोरी फर्स्ट क्लास में बता दी थी, ठीक है। तो स्टोरी मैंने पूरी आप लोग को बता दी है। दूसरी चीज़ मैं आपको बताऊँ कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी एक इम्पॉर्टेंट FACTS की मैंने सीरीज़ बनाई थी, जो लगभग 100 प्लस इंपॉर्टेंट FACTS थे जो डायरेक्ट एग्जाम में आते हैं, वो क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए थे, ठीक है, दूसरी क्लास में। और आज थर्ड क्लास है PRIDE AND PRIJUDICE की, जिसमें हम JANE AUSTEN के बारे में जानेंगे और 10 इंपॉर्टेंट FACTS के बारे में जानेंगे, ठीक है। और लास्ट में एक मैच द कॉलम भी हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम JANE AUSTEN के बारे में जानते हैं। इनका जो बर्थ हुआ था वो कब हुआ था, तो इनका बर्थ हुआ था 16 दिसंबर 1775 स्टेवेंटन हेम्सफायर इंग्लैंड में, ठीक है। और इनकी जो डेथ हुई थी वो 18 जुलाई 1817 को हुई थी, जब ये 41 इयर्स के थे, ठीक है। कहाँ हुई थी? विंचेस्टर हेम्पशायर इंग्लैंड में, ठीक है। एजुकेशन इनका हुआ था Reading Abbey Girls School and Oxford University में इनकी क्या हुई है, एजुकेशन हुई है, ठीक है। अगर हम वर्क की बात करें तो वर्क इनके जो सबसे इंपॉर्टेंट वर्क है, जो सबसे पहले इनको फेमस किया है, तो वो है सेंस एंड सेंसिबिलिटी, जो 1811 में पब्लिश हुआ था और इसी के कारण JANE AUSTEN को एक खास पहचान मिली थी, ठीक है। उसके बाद इनका आया PRIDE AND PRIJUDICE, जो इन्होंने 21 की एज पे लिखा था और कूड़े कचरा कूड़े में पड़ा हुआ था, एक, एक तरह से बताऊं आपको, क्योंकि इन्होंने जो ये नॉवेल है ये 1796 और 97 में लिख कर रख लिया था, लेकिन जो पब्लिशर है उसने क्या है इसको पब्लिश नहीं कराया, ठीक है। क्यों नहीं कराया? क्योंकि बोला ये इतनी कोई खास नहीं है, ठीक है। तो पब्लिशर ने उसको मना कर दिया पब्लिश करने के लिए। लेकिन जब सेंस एंड सेंसिबिलिटी अच्छी क्या बोलते हैं फेमस हुई, तब फिर यहाँ पे PRIDE AND PRIJUDICE जो है आपकी आई, ठीक है। नेक्स्ट और अच्छा फेमस हुई PRIDE AND PRIJUDICE भी। मैन्सफील्ड पार्क 1814 पे आया था, एम्मा 1815 पे आई है, ठीक है। एम्मा अगेन बहुत इंपॉर्टेंट इनका वर्क है, नोवेल है। नॉर्थ एंगर अब्बे परसुएशन ये 1817 में आया था, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। द वॉटसन ये आया था 1804 पे, द सैंडिटन 1817 पर, ठीक है। तो ये दो ऐसे, दो ये ऐसे आपके नॉवेल हैं जो अनपब्लिश्ड हैं, मतलब इनको पब्लिश्ड नहीं कराया गया, मतलब अनफिनिश्ड हैं, अनफिनिश्ड मतलब कंप्लीट ही नहीं हो पाए हैं, ऐसे ये दो नॉवेल हैं, ठीक है।
एक अदर वर्क इनका और आप लोग याद कर लीजिएगा, सर चार्ल्स ग्रैंडिसन के बारे में इन्होंने लिखा था eighteen, seventeen ninety three to eighteen hundred इसको लिखा गया था, ठीक है। Jovelina volume first second third जो ये है, ये इनका आया था seventeen eighty seven to ninety three, ठीक है। इसमें इन्होंने क्या है कुछ आ, कहना चाहिए कि नॉवेल कुछ सीरीज पब्लिश कराई थी, ठीक है, जोविलेना में, और इसकी तीन वॉल्यूम वॉल्यूम आए थे, फर्स्ट सेकंड थर्ड। फर्स्ट में फिफ्टीन नॉवेल थे, ठीक है, सेकंड में नाइन थे और थ्री थर्ड में थ्री थे, ठीक है। नेक्स्ट आगे हम चलें अगर तो JANE AUSTEN जो हैं इनके बारे में और हम इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं और थोड़ा सा जानकारी लेते हैं। नेक्स्ट लाइन है इसमें, Austen has inspired a large number of critical essay and literary anthologies. Her novels have inspired many film. और इनकी जो नॉवेल थी उससे इंस्पायर्ड होकर कई सारी ऐसी मूवी जो हैं बनी हुई हैं, ठीक है, मतलब बहुत सारी इनके नॉवेल से जो है मूवी बनी हुई हैं। PRIDE एंड PRIJUDICE भी बनी हुई है, मैं आपको बताऊं, ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं PRIDE एंड PRIJUDICE को यूट्यूब में। Austen wrote, Austen wrote approximately three thousand letters but the only about one sixty survived. मतलब इन्होंने लगभग थ्री थाउजेंड लेटर्स लिखे हैं लेकिन वन सिक्सटी ही क्या है सर्वाइव्ड हैं, मतलब चले हैं। PRIDE and PREJUDICE is the most famous novel. PRIDE and PREJUDICE जो है इनका सबसे ज़्यादा फेमस क्या है, नोवेल है, ठीक है। ध्यान रखिएगा ये जो नोवेल है उसकी शुरुआत इस लाइन से होती है, ध्यान रखिएगा, ये लाइन नोट कर लीजिएगा आप लोग। It is a truth universally acknowledged that a single man is possession of a food fortune, यहाँ पे गुड फॉर्च्यून होगा, फूड नहीं, good fortune must be in want of a wife, ठीक है। तो इस लाइन से ये नॉवेल स्टार्ट होती है, ध्यान रखिएगा। ये करेक्टर्स मैंने पूरे आपसे डिस्कस कर लिए हैं। कुछ मैं और आपको चीज़ें बताऊं उससे पहले मैं आपको आज बताने वाला हूं ten important facts about PRIDE and PREJUDICE। ये पूरे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हमने डिस्कस कर लिए हैं ऑलरेडी, ठीक है, तो इनके बारे में मैं ज़्यादा आपको बताऊंगा नहीं। अपन ने जेन के बारे में अलग से पढ़ लिया, मिस्टर कॉलिंग्स के बारे में, एलिजाबेथ के बारे में, डार्सी के बारे में, ठीक है, विकहम के बारे में, सब के बारे में हमने अलग-अलग से पढ़ा हुआ है। तो आज हम ये एक तो नॉवेल पढ़ने वाले, एक तो ये मैच द कॉलम सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है, सभी लोग मिल करके करेंगे। इसमें देखिए आ मिलिट्री मैन, मिलिट्री मैन कौन सा है, तो यहाँ पे मिलिट्री मैन है आपका जॉर्ज विकहम। कौन है military man? George Wickham. A kind father कौन है, मतलब एक दयालु पिता, एक साधारण पिता जो है वो कौन है, मिस्टर बेनेट हैं, ठीक है। अ प्राउड मैन कौन है, अ प्राउड मैन है आपका डर्सी, लेकिन ये हीरो भी है इस नॉवेल का। एन इंडरसिव गर्ल कौन है? तो इंडरसिव गर्ल से पहले हम जान लेते हैं अ टॉलकेटिव गर्ल कौन है। तो अ टॉलकेटिव गर्ल है जो लीडिया है, ठीक है। इंडरसिव गर्ल जो है वो कौन है? मिस लुकास हैं, ठीक है। अ नैरो माइंडेड वुमेन कौन है? तो मिसेस बेनेट हैं। बेनेट जो है नैरो माइंडेड वुमेन इसलिए है कि वो कहीं भी क्या बोलना है ये उनको पता नहीं होता, बस वो बोल देती हैं। अ रिच एंड जेंटलमैन कौन है भैया? तो वो है बिंगले। और क्लर्जी मैन कौन है? तो भैया वो है मिसेस मिस्टर कॉलिन, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट किरदार हैं जिनके बारे में आपको जानना चाहिए। और आज हम जो बात करने वाले हैं वो ये बात करने वाले हैं ten important facts about Pride and Prejudice. आप लोग को मैं बता दूं ये टेन इंपॉर्टेंट FACTS बहुत शानदार इंपॉर्टेंट FACTS में से एक हैं। इससे कई सारे क्वेश्चन निकलेंगे, ठीक है, और शानदार क्वेश्चन निकलेंगे जो आप लोग ने कभी शायद ही सुना हो, ठीक है। और ये मैं बता दूं कि ये ऑलरेडी ऐप में जो आप, जो जिन लोगों ने English PGT का कोर्स परचेज़ किया है उनको ये ऑलरेडी मैंने पूरी पीडीएफ अवेलेबल करा दी है, ठीक है। तो वो जाके डाउनलोड करें पीडीएफ और आराम से देखें, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तो बात करते हैं first, like her character Jane Austen was reject for not being rich enough. देखिए JANE AUSTEN जो है ना ये बहुत ज़्यादा अमीर नहीं है, ठीक है, और ऐसा ही ये करेक्टर इन्होंने यहाँ पे दिखाया है कि बहुत अमीर वो व्यक्ति नहीं है। मतलब यहाँ पे जो पूरी कहानी है वो ऐसी ही कुछ इर्द गिर्द घूम रही है गरीबी के, ठीक है। और इनके बारे में हम समझते हैं क्या कैसे हुआ, तो समझिएगा। PRIDE AND PREJUDICE is about young women of gentle poverty trying trying to find good marriage match. मतलब इसमें ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि PRIDE AND PREJUDICE में एक जो है गरीब फैमिली है जो अपने बच्चियों की शादी जो है एक अच्छे अमीर घर में करना चाहते हैं, एक अच्छे लड़के से करना चाहते हैं, ठीक है। और ये जो बात है इसको कैसे किया जाए, तो उसके लिए क्या है, this issue must have been fresh on the young author's mind when she wrote the book. मतलब जब ये बुक वो लिख रही थी JANE AUSTEN, तो उस समय के वो क्या थी, एकदम यंग थी, मतलब ट्वेंटी और ट्वेंटी वन ईयर की वो थी, तो तब की वो लिख रही थी उस समय पे, तो उनका भी जो मन था वो एकदम PRIDE AND PREJUDICE में जैसे जेन और एलिजाबेथ का माइंड है ना, उसी प्रकार से वो वही, उम, सोच कर वो लिख रही हैं, ठीक है। <clears throat> शी रोट द बुक, ठीक है, उसी तरह उसने बुक में लिखा है।
एट एज ट्वेंटी, ट्वेंटी साल की थी, ट्वेंटी और ट्वेंटी वन साल की थी, ठीक है, ईयर की थी। He had a flirtation, flirtation with a young man name Tom Lefroy. Tom Lefroy नाम के व्यक्ति से वो क्या करती थी, फ्लर्ट करती थी, मतलब बातें करना अच्छी, ठीक है। Like a scenes out of one of her, like a scenes out of her one novel, she flirt scandalously with him at a ball. अब ये जो बॉल की बात हुई है ना, जो बॉल आपको, बॉल मतलब एक ऐसी जगह है जहाँ पे यंग लड़के लड़की जाके पार्टी करते हैं, मिलते जुलते हैं और बातें करते हैं, ठीक है। तो उस बॉल की तरह ये भी असलियत में ऐसा बॉल में जाती थी और वो जो नाम लड़के का है टॉम लेफ्रोय, लेफ्रे, उससे क्या करती थी, ये बात करती, फ्लर्ट करती थी, ठीक है। अब वो भी इनसे फ्लर्ट करता था, ठीक है। Imagine to yourself everything most profligate and stalking in the way of dancing and sitting down together. <clears throat> She wrote to her his sister is, uh, Cassandra. जो वहाँ पे एलिजाबेथ का नाम आया है ना जेन के साथ, तो यहाँ पे जेन की जो असली में बहन है वो कौन है, कैसेंड्रा। कैसेंड्रा के साथ वो जाती थी, वहाँ पे उठती बैठती थी, डांस वगैरह देखती थी। तो ये पूरी चीज़ जो है उन्होंने अपने में ही, अ, लिखी है, ठीक है। और अपना तो नाम भी चेंज नहीं किया उन्होंने, जेन ही रखा है। एलिजाबेथ मतलब कैसेंड्रा का नाम उन्होंने क्या रखा है, एलिजाबेथ वहाँ पे रखा है। He is a very gentleman like good looking pleasant young man. ये लेफ्रॉय को बोल रही है। लेफ्रॉय जो था ना वो कैसा था, एकदम जेंटलमैन टाइप का लड़का था, गुड लुकिंग था, प्लीजेंट यंग मैन था, ठीक है। आई एश्योर यू, और ये बिल्कुल कंफर्म है उन्हें, क्या कंफर्म है, but Austen social status, status wasn't high enough. लेकिन जो JANE AUSTEN है ना, इनका असलियत में जो सोशल स्टेटस था वो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं था। लेकिन Lefroy's family separated the two love birds. लेकिन जो स-, अम, अ, लेफ्रॉयज की जो फैमिली थी ना, वो दो तरह के, अ, उसमें पड़ी हुई थी। एक तो ये कि शादी मतलब जो मैरिज है वो होनी चाहिए गरीब लड़की के साथ भी, और एक थी कि नहीं होनी चाहिए क्योंकि उनका सोशल स्टेटस अच्छा था। Lefroy was soon engage to a woman with a large fortune. लेकिन लेफ्रॉय जो है वो, अ, क्या है, बहुत जल्दी ही क्या हो, हो गया था, अ, इंगेज्ड हो गया था एक यंग लड़की से, और वो जो लड़की थी वो गुड फॉर्च्यून मतलब अमीर घराने से थी। Austen wrote her sister, Austen ने अपने सिस्टर को लिखा, क्या लिखा था, at length the day is come on which I am to flirt my last with Tom Lefroy. मैं मतलब, अ, टॉम लफरे से एक बार क्या करना चाहती हूँ, लास्ट बार फ्लस्ट फ्लर्ट करना चाहती हूँ, ठीक है। मतलब फ्लर्ट मतलब वही हंसी मजाक बातें। My tears flow as I write this at this melancholy idea, ठीक है। और इस ये सोच करके, ये कर करके मेरी जो आंखें हैं वो भर आती हैं और ये दुख पहुंचता है मुझे, ये लिखते हुए मुझे क्या हो रहा है, दुख हो रहा है, ठीक है। तो ये आपको फर्स्ट आपको कैसा लगा, जो फर्स्ट मैंने आपको टेन इंपॉर्टेंट फैक्ट में से जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट बताया तो आपको कैसा लगा? आप लोग ने इसके पहले क्या देखा था, ये चीज़ें सुनी थी क्या? चलिए अब मैं बात करता हूँ Mister Darcy would be the equivalent of a Rockefeller और बैंडरविट, बैंडरविल्ट, ठीक है। अब यहाँ पे जो बिंगले हैं, तो बिंगले की जगह तो कौन हो गए, बिंगले की जगह आ गए भैया रॉक, टॉम, टॉम रॉक लेफ्रॉय, ठीक है। Bingley equivalent to Tom Lefroy, ठीक है, टॉम लेफ्रॉय। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं, डर्सी जो हैं, डर्सी की तरह इक्विवेलेंट यहाँ पे कौन है, तो भैया यहाँ पे डर्सी की तरह ओरिजिनलिटी में दो लोग थे जो टॉम लेफ्रॉय के क्या थे, मित्र थे, दोस्त थे। कौन, एक तो था रॉकफेलर और एक था बैंडरविल्ट, ठीक है। तो इनके बारे में भी वही है कि इनकी जो बहन थी कैसेंड्रा, वो क्या करती थी, लाइक करती थी ये, लेकिन बहुत अमीर आदमी थे लेकिन घमंडी थे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको जाननी है। नेक्स्ट लाइन है इसमें, Lydia elopes to the Las Vegas of her day. तो यहाँ पे भी लीडिया की बात की गई है। In the book the Bennet family is almost ruined, मतलब uh, उस समय पे एकदम बेनेट फैमिली एकदम से क्या हो गई थी, रुइंड हो गई थी जब लीडिया को बिकहम भगा ले गया था। When Lydia elopes with the Nefri's soldier George Wickham to Scotland. अब देखिए एक चीज़ और जान लीजिएगा कि जॉर्ज बिकहम जो था ना वो स्कॉटलैंड का आदमी था, ये ध्यान रखिएगा, लंदन का नहीं था, स्कॉटलैंड का आदमी था। I am going to Gretna Green, Lydia writes to Harriet Forster her chaperone in Brighton, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा जो ये लोग आए थे आर्मी वाले, ये कहाँ पे आए थे, तो ये आए थे ब्रिंगटन पे, ब्रिंगटन नामक जगह पे आए थे, जो कहाँ पे था। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो लीडिया है ना, ये बार बार क्या थी, ब्रिंगटन जाती थी। और ब्रिंगटन जाती थी क्यों, कि भैया यहाँ पे आर्मी वाले आए हुए हैं तो उनसे मिलती थी, उनसे बोलती चालती थी, मतलब कहना चाहिए कि उसको बोलना और स्वतंत्रता, स्वतंत्रता जो होती है ना कि इंडिपेंडेंस, उसको होना बहुत ज़्यादा बहुत अच्छा लगता था।
Scotland allowed people under 21 to get married without personal parent consult. और ये बताया जाता है कि अगर कोई स्कॉटलैंड में ऐसा नियम था कि अगर अंडर कोई 21 था तो वो क्या कर सकता है, बिना पेरेंट के कंसल्ट के शादी कर सकता है किसी भी लड़की के साथ, ठीक है। तो उसने वही किया। And without the same legal and religious bureaucracy, मतलब बिना किसी गिरजाघर में गए, मतलब उसको क्या बोलते हैं, टेंपल, मंदिर, तो मंदिर बिना गए उसने क्या किया, बिना किसी रिलीजन के, बिना किसी लीगल कार्रवाई के क्या है उसके साथ रहने लगी, ठीक है। और वही बात में क्या हुआ, एक बड़ी समस्या हो गई। आप लोगों को पता ही समस्या क्या हो गई, बिकम ने बोल दिया कि हम शादी नहीं करेंगे। अब शादी नहीं करेंगे तो एक प्रॉब्लम आ गई फैमिली के ऊपर। बोलता है हमें पैसे चाहिए, फिर पैसे किसने दिए थे, डर्सी ने दिए थे। जब डर्सी ने उसको पैसे दिए तब फिर उसने शादी की, ठीक है। और फिर मुँह उठा के फिर चलाया लॉन्ग वॉन, ठीक है। Like Eliza and Jane Bennet, Jane Austen and her sister Cassandra were very close. जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं ना कि एलिजाबेथ और जेन बेनेट बहुत क्लोज थी एक दूसरे के, ठीक है, अपनी बातें ये एक दूसरे से शेयर करती थी। उसी प्रकार असली ज़िंदगी में भी JANE AUSTEN और उसकी बहन जो कैसेंड्रा थी वो दोनों ही क्या थी, बहुत ज़्यादा क्लोज थी एक दूसरे के, ठीक है। मतलब एक दूसरे की फीलिंग एक दूसरे, मतलब एक दूसरे के लिए बताती थी। जैसे जो जेन थी वो टॉम लेफ्रॉय से क्या करती थी, फ्लर्ट करती थी, ठीक है। और वही बात वो जो है फ्लर्ट वाली अपने बहन को एलिजाबेथ को क्या करती थी, बता देती थी, ठीक है। उसी प्रकार एलिजाबेथ जो कैसेंड्रा है वो भी किसी लड़के से, किसी लड़के से क्या, इन लड़के जो लड़के अमीर वाले हैं रॉकफेलर, इनसे क्या करती थी, वो चाहती थी शादी होना, और वही चीज़ वो अपनी बहन को भी बताती थी, ठीक है। आगे चलते हैं। तो ये टेन इंपॉर्टेंट FACTS आपको इंपॉर्टेंट अच्छे लग रहे होंगे ऐसी मैं उम्मीद कर रहा हूँ, क्योंकि ये चीज़ें जनरली मिलती नहीं है कहीं। A publisher reject PRIDE and PRIJUDICE without even reading it. अब ये देखिए, ये पॉइंट बहुत शानदार है, इसको समझिएगा। Austen finish the book, Austen ने अपनी बुक फिनिश कर ली PRIDE and PRIJUDICE, then title रखा क्या, फर्स्ट इंप्रेशंस, ठीक है। When she was 21 year, 20 में उन्होंने लिखना चालू किया था, 21 में वो लिख के कंप्लीट किए उसको, ठीक है। और डेट क्या थी, 1797, ठीक है। 1797 में उन्होंने क्या किया, इसको लिख करके कंप्लीट कर लिया। Her father sent it to the publisher Thomas Cadell. इसके जो पापा थे JANE AUSTEN के, वो उसको लेकर के कहाँ जाते हैं, पब्लिशर थॉमस कैडल के पास। और writing that he had a manuscript novel comprised I three volume और ये जो तीन वॉल्यूम में जो मैन्युस्क्रिप्ट मैन्युस्क्रिप्ट इसने लिख के दी थी उसको वो देखते हैं, कौन? टॉम कैडल देखते हैं। About the length of Miss Fanny Burney Evelina, ठीक है। तो इसकी जो मतलब कहना चाहिए कि जो वॉल्यूम उनको ना ज़्यादा लगता है कि मतलब ये जो ज़्यादा उसमें लिख दिया गया है। He asked how much it it would cost him publish to book and what Cadell would pay for copyright. मतलब इसके लिए जो उनको मतलब जो रेट वो दे रहे थे, पैसे जो दे रहे थे, वो इफेक्टिव नहीं थे कॉपीराइट के लिए। मतलब कॉपी जैसे वो कॉपी बनाते और उसको बेचते तो वो जो इफेक्टिव रेट था वो उसको नहीं दे रहे थे, ठीक है। मतलब बहुत कम या रिस्पॉन्स ही ज़्यादा नहीं था उनका, ठीक है। तो Cadell scrawled decline by return of post on the letter and send it back with insulting speed, ठीक है। और उन्होंने उस लेटर को, जो एक लेटर लिखा उसको, और बड़ा इंसल्टिंग लेटर था कि तुमसे लिखता नहीं आता, तुम क्या लिख के दी हो ये बेफालतू की चीज़, इस तरह से करके उन्होंने लौटा दिया उनको, उनको इसको। The novel languished for fourteen years until, मतलब ये जो नॉवेल है वो चौदह साल बेकार में पड़ी रही। फिर क्या हुआ, फ्लश विथ सक्सेस, और फ्लश में रही, फ्लश मतलब होता है खराब में पड़े होना, कचड़े में पड़े होना। The success of Sense and Sensibility, जब सेंस ऑफ सेंसिबिलिटी 1811 में सक्सेस हुई तब Austen revise the manuscript, it was published in 1813। He was, uh, उस समय वो कितनी थी, was 37 year old, उस समय वो 37 की हो गई थी, मतलब 16-17 साल तक वो क्या है बुक ऐसे ही पड़ी रही, ठीक है। और उसके बाद उसने बहुत अच्छा अचीव किया, ठीक है। तो आप लोग को इंपॉर्टेंट फैक्ट कैसे लग रहे हैं कमेंट में बताइएगा। लिखा है the book title come from a funny Burney novel, ठीक है। तो ये बर्नी सेसिला हैं, इनके, अ, इनसे जो है इंस्पायर होकर के, अ, जो फर्स्ट इम्प्रेशन नाम है उसका नाम चेंज करके क्या लिख रखा गया था, प्राइड एंड PRIJUDICE. तो ध्यान रखिएगा बर्नी सेसिला जो हैं, सेसिला, अ, की जो बर्नी है उसके, अ, मतलब ये एक पोएट है, अ, राइटर हैं, ठीक है। उनसे ये इंस्पायर्ड होकर उन्होंने क्या रखा, प्राइड एंड PRIJUDICE इसका नाम रखा, ठीक है। और जो बाद में बहुत ज़्यादा फेमस हुआ और इतना फेमस हुआ कि आज, आज हम लोग भी पढ़ रहे हैं तीन दिन से, ठीक है। कल नेक्स्ट नॉवेल होगी, उसके लिए आप लोग तैयार हो जाइएगा, ठीक है। Pride and Prejudice was published anonymously, ठीक है। तो Pride and Prejudice was published anonymously, तो प्राइड एंड PRIJUDICE कैसे पब्लिश हुई ये तो आपको पता चल गया। और इसके बारे में क्या है देखिए, Austen did did not put her name on her novel, उन्होंने कोई विशेष नाम नहीं दिया था अपने नॉवेल का। And would only say the they were by a lady. पहले ये इसको फर्स्ट इंप्रेशन से पहले भी क्या बोलती थी, बाय अ लेडी बोलती थी ऐसे नॉवेल को। The title page of Pride and Prejudice said by the author of Sense and Sensibility. अब इसको जो, पब्लिश कराया गया था वो सेंस एंड सेंसिबिलिटी के जो ऑथर थे ना उनसे पब्लिश कराया गया था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, PRIDE AND PREJUDICE said by the author of Sense and Sensibility, it was until, until after her death that her brother revealed her name on the, on the, on to the public. मतलब देखिए, जब उनको सेंस एंड सेंसिबिलिटी जिस पब्लिशर ने पब्लिश की थी तो उस पब्लि-, उस पब्लिशर ने क्या किया, उसको दिया गया ये बुक, तो उसने क्या किया, फिर उसने नाम दिया, क्योंकि देखिए जो पब्लिशर था वो एक्सपायर हो चुका था, डेथ हो चुकी थी उसकी, तो वो फिर उसका जो भाई था उसने नाम को क्या किया, बताया, क्या, सेंस एंड सेंसिबिलिटी, ठीक है। तो ये आपको चीज़ समझ में आएँगी। नेक्स्ट आगे चलते हैं, Austen worried the novel was too, uh, frivolous, ठीक है। तो ऑस्टन जो बहुत ज़्यादा चिंतित थी इस नॉवेल को लेकर, क्योंकि एक्चुअली वो खुद ही सत्रह साल ये नॉवेल जो है पूरी फ्लस में पड़ी रही, कचड़े में पड़ी रही, और बाद में फिर क्या हुआ, वो इसलिए इस, इसके लिए इतनी चिंतित थी कि ये कहीं सक्सेस हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी। और इन्होंने जो है उस चीज़ के लिए पैसे भी कम लिए थे, क्योंकि उनको ये लग रहा था, मतलब जो पब्लिशर देते हैं ना पैसे, वो भी पैसे इन्होंने कम ले रखे थे, क्योंकि इनको लग रहा था कि कहीं चलेगी कि नहीं चलेगी और उतना पैसा वो कमा पाएगा पब्लिशर कि नहीं कमा पाएगा। तो इस चक्कर में वो नॉवेल के लिए बहुत ज़्यादा चिंतित थी। लेकिन नॉवेल जो है सेंस एंड सेंसिबिलिटी की तरह ही बहुत ज़्यादा हाईलाइट हुई और बहुत ज़्यादा उसका नाम चला, और उसके कारण से ये बहुत फेमस भी हो गई, ठीक है। ये अपनी मैं बता दूँ English PGT की डेमो क्लास है, ये ध्यान रखिएगा, ये डेमो क्लास चल रही है, इसमें मैं पूरे आपको पीडीएफ के, अ, पूरी चीज़ें बता रहा हूँ। और जनरली जब मैं आपको यूट्यूब पे पढ़ाता हूँ तो केवल मैं आपको क्या बताता हूँ, केवल और केवल मैं आपको स्टोरी बताता हूँ और ऑथर के बारे में बताता हूँ। लेकिन ये इंपॉर्टेंट FACTS जो है ये मैं आपको कहाँ देता हूँ, ऐप में देता हूँ, ठीक है। तो अभी ये डेमो क्लास चल रही है इसलिए आपको पूरी क्लास मिल रही है, बाकी ये सभी क्लास आपको अपलोड, अपलोडेड हैं कहाँ पे, ऐप में, ठीक है। तो ऐप को डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से आप ऐप डाउनलोड कीजिए। वहाँ पे एक कोर्स है English PGT mains के नाम से, English PGT mains. तो ध्यान रखिए ये मेंस या सुपर टेट हम कह सकते हैं। जिन लोग ने भी English PGT निकाला है, टेट पेपर का फर्स्ट निकाल लिया है और सेकंड के लिए वो पेपर की तैयारी करना चाहते हैं, तो वो हमसे जुड़ें, हम उनकी शानदार तैयारी कराने का वादा करते हैं, ठीक है। इतना डीपली तैयारी कराएँगे कि अभी जैसे मैंने आपको से-, सेंस ऑफ ये वाला पढ़ा है ना, PRIDE AND PREJUDICE, इसके बाद मैं आपको ना ये देखिए, मैं आपको हंड्रेड क्वेश्चन दूँगा। ये फिफ्टी क्वेश्चन ये हुए और देखिए फिफ्टी क्वेश्चन इसके ऊपर हैं, ठीक है। तो ये फिफ्टी क्वेश्चन, तो आपको हंड्रेड क्वेश्चन इसको रिवीजन करने के लिए आपको मैंने ऑलरेडी दे दिया है, ठीक है। जो लोग भी कोर्स लिए हुए हैं, परचेस किए हैं, वो ऑलरेडी जाके देख रहे हैं, इस चीज़ों को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग के पेपर निकलवाने की जो जिम्मेदारी है वो मेरे पास है, तो इसलिए जुड़े रहिए और अच्छी तैयारी करते रहिए।
She sold her copyright for one hundred one hundred pounds but wanted one fifty. देखिए क्या हुआ कि इनने जो कॉपीराइट PRIDE एंड PRIJUDICE की बनाई थी तो वो चाहती तो थी कितनी, 100 पाउंड्स उस एक कॉपी का कॉपीराइट, लेकिन हो क्या गया, इनको मिला कितना, 110, मतलब जो पैसा ये चाहते थे, चाहती थी उससे कम ही इनको पैसा मिला, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा ये चीज़ भी। आगे चलते हैं, PRIDE AND PREJUDICE has been adapted hundreds of time, ठीक है। तो इन्होंने इतना नाम कमाया, इतना नाम कमाया कि अब क्या कहें। अब देखिए कैसे नाम कमाया है, देखिए the adaptation of PRIDE AND PREJUDICE seems endless and something bizarre. There have been more than 10 film and TV versions of the book including the 1995 BBC mini, mini series starting. मतलब इनकी जो ये पिक्चर है, मतलब ये जो नॉवेल है, इतनी हिट हुई कि लगभग 100 टाइम इसको क्या है, सक्सेस मिली। कैसे मिली, कई सारी इसमें मूवी बनी है, लगभग देखिए 10 फिल्म इसमें बनी हुई हैं। TV version of book including 1995 में बीबीसी, बीबीसी मिनी सीरीज़ के नाम से कोई एक मतलब सीरियल टाइप का भी स्टार्ट किया गया था, जिसमें पर डे उसको चलाया जाता था, बताया जाता था, ठीक है। Starting Colin Firth and memorable Darcy. Other looser adaptation include Bridge, Bridget Jones and Diary. अब ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है हालाँकि, क्योंकि uh, बस आपके लिए जो एग्जाम ओरिएंटेड फैक्ट थे वो ऊपर मैंने बता दिए हैं। अब ये कुछ क्वेश्चन आप लोग को मिले हैं तो इसको आप लोग बाद में मैं आपको सॉल्व कराऊंगा। जैसे लिखा है who is the hero of the novel, तो who is the hero of the novel, तो भैया Darcy. Who committed the roast follies like to create humour. अब इन सब के आंसर आपको मैं दूंगा एक एक करके, पूरे क्वेश्चन बता करके, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आप लोग को क्लास अच्छी लगी हो तो आप लोग इस नंबर पे मुझे व्हाट्सअप करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि कोर्स कैसे लेना है, कैसे पढ़ाई करनी है। इस कोर्स में आपको पूरा इंग्लिश ग्रामर का कोर्स मिलेगा, मतलब 60 नंबर इंग्लिश ग्रामर के, पूरा इंग्लिश लिटरेचर मिलेगा एकदम डीप मेंस के हिसाब से, ठीक है। और आप लोग को एक और इसमें मिलेगा 30 नंबर वाला पूरा कोर्स, ठीक है। तो अच्छी तैयारी आप लोग की कराने की जिम्मेदारी मेरी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching dear students, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में इंग्लिश ग्रामर के। Thank you for watching.